दोस्तो आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खुलजा सिंसिंपार टू की कहानी की तो कहानी की शुरुआत होती है महले के एक सबसे बड़े गुंडे कट्टा भाईया से जो कि सिंपरन के पीछे पड़ा होता है वो खिड़की से चड़कर उसके कमरे में पहुच जाता है और वो उसके साथ मस्ती करना चाता है लेकिन इतने में ही सिम्रन उड़ जाती है और वो कट्टा भया को लात मारती है और वो उसे नीचे गिरा देती है फिर उसके उपर बेट जाती है और उसे बहुत मारती है दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि छोटी देवरानी अपनी बड़ी जेठानी से बात कर रही होती है छोटी देवरानी जेठानी को कहती है कि उसकी लाइफ में अब जैसे मस्ती खतम ही हो गई है सिम्रन ये बात सुन लेती है और वो उसे कहती है जब तक मैं यहाँ हूँ सिम्रन को कौल करती है और कहती है कि एक लड़की को सिर्फ अपने पती से ही प्यार करना चाहिए. किसी और से नहीं. अब कट्टा भाया होलि के दिन सिम्रन के घर पर आ जाता है और उसे जब दस्ति रंग लगाने की कहता है. सिम्रन इसके लिए मान जाती है और वो उसे रंग लगा देता है फिर सिम्रन भी उसे रंग लगाती है और वो रंग की जगा उसे लाल मिर्च लगा देती है अब कटा भई या नर्स के पास जाता है पर वो नर्स इस पर ही उल्टी कर देती है क्योंकि उसमें से टोलेट की तुम दवाई दे दो और वो पैसे दे कर उसे दवाई ले ले लेता है यहां कट्टा भाया सिम्रन के साथ शादी करने के लिए शादी के कार्ट छपबा रहे होते हैं और अब्देश ये सब देख कर इसे मारने लगता है पर वो सिम्रन की वैसी वाली वीडियो दिखा देता है अब सिम्रन और अब्देश इस वीडियो को डिलिट करवाने के लिए कट्टा भाया के पास आते हैं अब अब्देश तो भार खड़ा हो जाता है लेकिन सिम्रन कट्टा भाया के पास चले जाती है और वो उसका वो हाल करती है कि वो किसी और की तरफ देखने लाएगी नहीं बसता और जो अफदेश अपनी बीवी को खुस नहीं कर पाता था वो आज उसे बहुत जादा खुस करने लगा है और ये वैब सीरीज यहीं पर खत्म हो जाती है वेज़ दोस्तों आपको हमारी आज कि यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ यह से मज़दार वैब सीरीज के बारे में जाने के लिए वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि हमारी हार एक नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके